वेलकम दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम 8 स्टैंडर्ड का सेकंड चैप्टर चालू करने वाले मैथ का, जो है parallel lines and transversal. ठीक है, तो दोस्तों प्रैक्टिस सेट शुरू करने से पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें वो चीज़ें देख लेते हैं, फिर उसके बाद में हम प्रैक्टिस सेट शुरू करेंगे। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त गए गवाए वीडियो को स्टार्ट करते। अगर आप इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर ऐसे ही नए नए वीडियो मिलते रहेंगे और हम सीखते रहेंगे साथ में। ठीक है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो देखिए हमारा जो चैप्टर है सेकंड, वो है हमारा parallel lines and transversal. ठीक है, तो जो पहला कंसेप्ट है इसमें वो देखेंगे हम transversal. तो transversal क्या होता है, तो देखिए इन द एडजॉइंट फिगर, मतलब यहाँ पर हमें फिगर दिख रही है। ठीक है, तो इस फिगर में हमें बताया गया है कि देखिए line L intersects line M and line N, sorry देखिए line L intersects line M and line N, मतलब जो लाइन एल है यहाँ पर, ये जो लाइन एल दिख रही है हमें यहाँ पर, तो ये क्या कर रही है लाइन एम, ये जो एम लाइन और एन लाइन है दोनों को क्या कर रही है इंटरसेक्ट कर रही है। कैसे, इन टू डिस्टिंक्ट पॉइंट, मतलब यहाँ पर ये पॉइंट ए में, यहाँ पर बी में, इस तरह से दो पॉइंट में इंटरसेक्ट कर रही है। ठीक है, line L is a transversal of line M and N. तो देखिए यहाँ पर अगर देखिए हमारी जो लाइन एल है वो क्या कर रही है, यहाँ पर लाइन एल जो सीधी लाइन है वो लाइन एम और एन को क्या कर रही है इंटरसेक्ट कर रही है दो डिफरेंट पॉइंट में, यहाँ पर ए पॉइंट में और यहाँ पर बी पॉइंट में। ठीक है, तो उसे हम क्या बोलते हैं लाइन एम और एन की transversal. ठीक है, जो जो इस तरह से जो लाइन है इसे हम बोलेंगे transversal. तो लाइन एल क्या हो गई, लाइन एम और लाइन एन की transversal. ठीक है, अभी देखिए इसकी डेफिनेशन दी हुई है कि transversal क्या होती है। फिर से if a line intersects given two lines in two distinct points, मतलब अगर कोई लाइन दो डिफरेंट डिफरेंट लाइंस को अगर कोई भी दो डिस्टिंक्ट पॉइंट में इंटरसेक्ट करेगी, then that line is called a transversal of those two line. तो हम उस लाइन को उस दो, उन, उन दोनों लाइन की transversal बोलेंगे। मतलब देखिए ये लाइन एम थी और ये दूसरी लाइन एम थी, एम और एन थी। ठीक है, तो यहाँ पर ये लाइन एल क्या कर रही है, यहाँ पर ए और बी में टू डिस्टिंक्ट पॉइंट में क्या कर रही है, एम और एन लाइन को इंटरसेक्ट कर रही है। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर इस तरह से दो लाइन रहेगी, अगर कोई लाइन दोनों लाइन को इस तरह से इंटरसेक्ट करेगी इस पॉइंट में और इस पॉइंट में, तो हम क्या बोलेंगे इस एल लाइन को ये एम और एन लाइन की क्या बोलेंगे, ये एन लाइन है समझो। ठीक है, तो ये होगी हमारी इंटरसेक्ट transversal. ठीक है, इस लाइन को बोलते हैं transversal. ठीक है, चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट है वो हम देखते हैं, इसी पर बेस है। ठीक है, देखिए अभी एंगल मेड बाय transversal, तो एंगल्स मेड बाय transversal, तो ये transversal कौन-कौन से टाइप के एंगल्स बनाते हैं वो हम देखेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहला है corresponding angles, ये फिगर की तरफ हमें देखना है और कौन-कौन से। देखिए यहाँ पर लाइन पी क्यू है, यहाँ पर लाइन पी क्यू और लाइन आर एस है, दोनों लाइन को क्या कर रही है, लाइन ए टी क्या कर रही है, इंटरसेक्ट कर रही है। मतलब लाइन जो ए टी लाइन है ये क्या कर रही है, ये क्या है, लाइन पी क्यू और आर एस की क्या है, transversal है, ठीक है। तो इस तरह से हमें समझना है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पर corresponding angles क्या होते हैं वो देखते हैं। If the arms on the transversal of a pairs of angles, ठीक है, तो देखिए in the same direction and the other arms are on the same side of the transversal, then it is called a pair of corresponding angles. Corresponding मतलब क्या कि जो एंगल्स जो है वो सेम डायरेक्शन में रहेंगे। मतलब देखिए आपको यहाँ पर मैं एंगल ही दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। तो corresponding angles क्या होते हैं, देखिए कि एंगल ए एम पी, तो यहाँ पर ये जो एंगल है ए एम पी, ए एंगल है, ठीक है, तो ए एंगल, फिर दूसरा है M N R, M N और आर, ए एंगल, ठीक है। तो एम एन आर को आप आर एन एम भी लिख कह सकते हैं और फिर ए एम पी को हम पी एम ए भी लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो बीच का पॉइंट है वो बीच में रहना चाहिए, आप सीधे में पढ़िए या उल्टे में पढ़िए सेम ही होता है। तो देखिए ये जो एंगल एम है यहाँ पर ए एम पी, तो उसका corresponding एंगल हो गया एम एन आर। क्यों? क्योंकि देखिए दोनों का मुंह क्या है, एक ही तरफ है, मतलब दोनों ऊपर की तरफ है transversal की, तो इसको हम corresponding angles बोलेंगे। उसी तरह से देखिए यहाँ पर ए एम क्यू या फिर यहाँ पर देखिए P M N, P M N कौन सा है, ये है P M N, A angle है पी एम एन और फिर R N T, R N T, तो ये एंगल देखिए, तो ए एंगल और ए एंगल दोनों क्या हो गए एक दूसरे के, पी एम एन और आर एन टी, ये दोनों एंगल एक दूसरे के corresponding angles हो गई। उसी तरह से देखिए थर्ड कौन सा पेयर से corresponding angles का, तो angle A M Q, A M Q कहाँ पर देखिए ए एम क्यू, ये ए एम क्यू यहाँ पर ये एंगल हो गया ए एम क्यू, फिर है उसके साथ में M N S, M N S मतलब ए एंगल, तो ए एंगल और ए एंगल दोनों एक दूसरे के कैसे हो गए corresponding एंगल से, क्योंकि वो दोनों एक ही तरफ देख रहे हैं, ठीक है। उसी तरह से नेक्स्ट पेयर है Q M N, Q M N मतलब क्यू एम एन मतलब ए एंगल और फिर S N T, S N T तो ए एंगल, ठीक है। इस तरह से corresponding angles हो गया। मतलब देखिए यहाँ पर फिर से बताता हूँ, इस एंगल का corresponding एंगल हो गया ए, फिर इसका corresponding एंगल हो गया ए एंगल, फिर इसका corresponding एंगल हो गया ए एंगल और इसका corresponding एंगल हो गया ए एंगल। मतलब दोनों के मुंह जो रहेंगे वो एक दूसरे के जैसे ही रहेंगे। अगर ये एक इस तरफ रहेगा तो वो दूसरा भी एंगल उसका इसी तरफ रहेगा, उसको बोलते हैं हम corresponding angles. फिर देखिए इसे मैं यहाँ पर अभी रफ कर देता हूँ।
ठीक है, अभी हम नेक्स्ट देखते हैं इंटीरियर्स एंगल्स। इंटीरियर्स एंगल क्या होते हैं, तो यहाँ पर इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इंटीरियर मतलब क्या कि अंदर में रहेंगे। देखिए यहाँ पर और pairs of angles which are on the same side of the transversal, मतलब जो एंगल transversal के एक ही साइड में रहेंगे and inside the given lines is called a pair of interior angles. मतलब जो एंगल अंदर रहेंगे, देखिए P M N angle, P M N कौन सा है, ये एंगल पी एम एन है, ठीक है, P M N A angle, और दूसरा है M N R, M N R, देखिए एम एन आर मतलब ए एंगल, तो ए एंगल और ये दूसरा एंगल, ये दोनों एक दूसरे के कैसे इंटीरियर एंगल है। फिर देखिए second angle Q M N, Q M N, देखिए ये क्यू एम एन एंगल हो गया, क्यू एम एन, फिर इसका है एम एन एस, उसके साथ में एम एन एस मतलब ए एंगल, तो ये ठीक है, इसके साथ में ए एंगल करस्पॉन्डिंग है और इसके साथ में ए एंगल है करस्पॉन्डिंग, सॉरी इंटीरियर एंगल है, ठीक है। तो दोनों एंगल अगर दोनों जो लाइन है उसके अंदर में रहेंगे तो एक ही साइड में, तो हम क्या उसे बोलते हैं इंटीरियर एंगल, ठीक है। अभी इसे रफ कर देता हूँ। फिर नेक्स्ट देखते हैं हम alternate angles. देखिए नेक्स्ट है हमारा alternate एंगल। तो अल्टरनेट एंगल मतलब क्या, देखिए pairs of angles which are on the on the opposite side of a transversal, मतलब जो एंगल रहेंगे वो transversal के अलग अलग साइड में रहेंगे, एक ही साइड में नहीं रहेंगे। And their arms on the transversal show opposite direction, और उसके आर्म भी क्या करेंगे, अपोजिट डायरेक्शन शो करेंगे। Is called a pair of alternate angles. तो अगर alternate एंगल यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ आपको, देखिए एंगल क्या, तो जो alternate एंगल है उसके भी दो टाइप होते हैं, एक होता है इंटीरियर alternate angles, मतलब क्या इंटीरियर मतलब angles at the inner side of the lines, मतलब लाइन के अंदर जो रहेंगे वो इंटीरियर alternate एंगल। तो इंटीरियर alternate एंगल कौन से, देखिए angle P M N, P M N, तो यहाँ पर ये एंगल पी एम एन हो गया, पी एम एन, ठीक है। फिर देखिए उसका alternate एंगल क्या हो गया, M N S, M N S, मतलब ए एंगल इस साइड में है तो ये अपोजिट साइड में रहेंगे, इस तरह से अपोजिट साइड में एंगल रहेंगे तो ये alternate एंगल रहेगा, ये इंटीरियर। फिर देखिए क्यू एम एन और R N M, Q M N, Q M N मतलब ए एंगल और उसका ये R M N, R N M, ठीक है। तो ये देखिए इस साइड में तो ये इस साइड में, ये इस साइड में तो ये इस साइड में हो गए इंटीरियर अल्टरनेट्स एंगल। फिर देखिए एक्सटीरियर अल्टरनेट्स एंगल्स क्या होते हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, angles at the outer side of the line, मतलब एंगल कैसे रहेंगे, अंदर नहीं रहेंगे, दोनों लाइन के बाहर रहेंगे। तो देखिए angle M A M P, angle A M P कहाँ पे है, एंगल ए एम पी मतलब ए एंगल है ए एम पी, और फिर टी एन एस उसके साथ में क्या है एंगल टी एन एस, मतलब टी एन एस मतलब ए एंगल, मतलब ए एंगल और ए एंगल सेम रहेंगे, ये हमारे रहेंगे alternate angles, exterior alternate angle. फिर ये दूसरा है ए एम क्यू और R N T, A M Q R N T, A M Q ये यहाँ पर और ये इस दिशा में, ठीक है। तो ये इस तरह से अपोजिट में रहेंगे। ये हो गए एक्सटर्नल एंगल बाहर में रहेंगे और अल्टरनेट इंटीरियर alternate एंगल अंदर के साइड से इस साइड, इस साइड, इस साइड, इस साइड, इस तरह से अपोजिट रहेंगे। फिर ये, ये बाहर वाले इस तरफ, ये इस तरफ, तो ये इस तरफ, इस तरह से रहेंगे, ट्रांसवर्स के अपोजिट साइड में रहेंगे, ठीक है। इस तरह से ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। फिर इसके बेस पर जो हमारा प्रैक्टिस सेट है वो प्रैक्टिस सेट अभी हम शुरू करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इतना ही देखेंगे। जो कुछ बेसिक कंसेप्ट थे वो हमने अभी देख लिए हैं। अगर आपको कोई, कोई भी प्रॉब्लम आता है, कोई भी कंसेप्ट समझ में नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना है कि क्या चीज़ आपको समझ में नहीं आए, तो फिर आपको मैं समझाने की पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक्स है हमारा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, in the adjoint figure each angle is shown by a letter. तो यहाँ पर एंगल लेटर से शो किए है, देखिए इस तरह से W X Z Y P Q S R. फिर fill in the boxes with the help of the figure. तो इस फिगर का यूज करके आपको क्या करना है, बॉक्सेस भरने। तो यहाँ पर corresponding angles कौन से है वो हम देखेंगे। तो corresponding angles मतलब क्या दोस्तों, कि देखिए इस तरह से हमने देखा था प्रीवियस वीडियो में, इस तरह से करस्पॉन्डिंग एंगल मतलब क्या कि इसका करस्पॉन्डिंग एंगल इस तरफ रहेगा, फिर इसका करस्पॉन्डिंग एंगल ए रहेगा, फिर इसका करस्पॉन्डिंग एंगल ए रहेगा, फिर इसका करस्पॉन्डिंग एंगल इस रहेगा। तो करस्पॉन्डिंग एंगल मतलब क्या कि दोनों का जो फेस रहेगा वो एक ही साइड में देखते रहेंगे दोनों एंगल, तो उसको बोलते हैं हम करस्पॉन्डिंग एंगल्स। मतलब एंगल पी का करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा आएगा, तो एंगल पी का करस्पॉन्डिंग इस तरफ से एंगल पी देख रहा है तो उसका करस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल डब्ल्यू। फिर एंगल क्यू का करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा है, एंगल क्यू ए है, ए राइट की तरफ देख रहा है, तो इस तरह से ये एंगल एक्स उसका करस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा। फिर एंगल आर का करस्पॉन्डिंग एंगल कौन सा आएगा, एंगल आर नीचे की तरफ देख रहा है तो इसका करस्पॉन्डिंग एंगल ए वाई आएगा, एंगल, एंगल वाई, इस तरह से एंगल भी लिखना है हमें यहाँ पर, ठीक है। फिर एंगल एस का करस्पॉन्डिंग एंगल इस तरह से लेफ्ट साइड में, तो ये भी लेफ्ट साइड में नीचे रहेगा जेड, एंगल जेड, इस तरह से। ये सिंपली है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, इस तरह से आपको भरना है, ठीक है। फिर देखिए इंटीरियर अल्टरनेट्स एंगल, तो अल्टरनेट एंगल देखने, अल्टरनेट एंगल मतलब क्या कि एक अपोजिट साइड में रहेंगे transversal के, मतलब एंगल इसका अल्टरनेट एंगल कौन सा हो जाएगा, ए एंगल एस हमारा यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली आप लिख लीजिए इसके आंसर, फिर मैं इसको थोड़ा रफ कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा इसको रफ कर देता हूँ मैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो एंगल एस का इंटीरियर एंगल देखिए अपोजिट साइड में होता है, ये इस साइड में है तो इसका अपोजिट एंगल इस साइड में रहेगा, लेकिन अंदर ही रहेगा क्योंकि इंटीरियर एंगल, एंगल एक्स आ जाएगा इसका। फिर एंगल डब्ल्यू का इंटीरियर एंगल आ जाएगा, एंगल डब्ल्यू का interior angle A opposite side में यहाँ पर आर आ जाएगा, एंगल आर. तो इस तरह से बहुत सिंपल था दोस्तों, ठीक है। अभी हम, अ, सेकंड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये भी काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, अगर आपको ये प्रीवियस जो वीडियो मैंने बनाया था वो देखा है आपने तो आपको बहुत ज़्यादा सिंपल लगेगा, ठीक है।
देखिए सेकंड क्वेश्चन है, observe the angles shown in the figure and write the following pairs of angles. मतलब ये फिगर को हमें ऑब्जर्व करना है और फिर क्या लिखना है, जो पेयर्स है यहाँ पर नीचे दिए हुए जो एंगल्स के पेयर्स है वो पेयर्स हमें देखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों किस तरह से ये पहला पेयर से इंटीरियर अल्टरनेट्स एंगल का पेयर, तो इंटीरियर अल्टरनेट्स एंगल कौन कौन से उसका पेयर्स लिखना है। तो देखिए दोस्तों ये फिगर है जो हॉरिजॉन्टल टाइप है, हमने इस तरह की फिगर देखी थी, ये हॉरिजॉन्टल दो लाइन को इस तरह से ये ट्रांसवर्सल कट करती है, लेकिन यहाँ पर देखिए लाइन किस तरह से दी हुई है, इस तरह से ये नीचे लाइन दी हुई है। देखिए यहाँ पर एक लाइन इस तरह से, एक लाइन इस तरह से, फिर इसकी ये ट्रांसवर्सल है। तो ये बीच की लाइन जो दिख रही है हमें ये हमारी ट्रांसवर्सल है और ये जो लाइन को ये दोनों लाइन को काट रही है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज आपको नहीं होना है, ठीक है। तो इंटीरियर अल्टरनेट्स एंगल, तो अंदर के अल्टरनेट्स एंगल कौन से है, देखिए यहाँ पर ऊपर देखे थे एंगल एस का एक्स होता है, तो एंगल एस का इंटीरियर एंगल यहाँ पर एक्स होता है, मतलब यहाँ पर सी है, एंगल सी है ना, ठीक है। तो पहला पेयर लिखते हैं हम angle C and angle E, angle E, angle C के साथ में एंगल ई आएगा। फिर देखिए सेकंड पेयर लिखता हूँ मैं यहाँ पर, यहाँ पर एंगल बी का अल्टरनेट एंगल आ जाएगा angle H, angle B and angle H, इस तरह से पेयर हो गया। फिर corresponding angles के पेयर लिखने, करस्पॉन्डिंग एंगल के पेयर चार आएंगे, इंटीरियर अल्टरनेट एंगल के पेयर सिर्फ दो ही थे, ठीक है। corresponding angles कौन से है फिर, जो एक ही तरफ देखते हैं, मतलब एंगल ए का करस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा angle E, angle A and angle E. फिर सेकंड पेयर है एंगल बी का लेंगे, एंगल बी का corresponding angle angle F, angle B and angle F. फिर थर्ड पेयर है एंगल सी का करस्पॉन्डिंग एंगल आ जाएगा एंगल जी, तो दोनों एक तरफ देख रहे हैं इसलिए, ठीक है, angle C and angle G. फिर लास्ट पेयर है एंगल डी, तो ये एंगल एच आ जाएगा, angle D and angle H. इस तरह से हमारे corresponding angles के पेयर आ जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट है इंटीरियर्स एंगल्स। इंटीरियर्स एंगल मतलब जो बीच के एंगल है, मतलब देखिए दोनों यहाँ पर एंगल बी और एंगल ई जो एक ही साइड में होते हैं उसे हम इंटीरियर एंगल बोलते हैं, और जो अपोजिट साइड में होते हैं लेकिन अंदर होते हैं उसे हम alternate एंगल बोलते हैं। तो एंगल बी और एंगल ई एक दूसरे के इंटीरियर एंगल है, angle B and angle E. फिर सेकंड है एंगल सी और angle H, angle C and angle H. इस तरह से हमारा ये हो जाता है, ठीक है। इस तरह से हमें पेयर्स लिखने थे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ में। तब तक टेक केयर, बाय बाय।